anxiety क्या है? क्या anxiety, stress और depression तीनों एक चीज़ है या अलग अलग है? और क्या मैं और आप भी anxiety या stress का शिकार हैं? अब हालांकि देखा जाए तो stress एक तरीके से अच्छा भी होता है। तो अगर आपको एग्ज़ाम शुरू होने से पहले stress होती है, इंटरव्यू में जाने से पहले stress होती है, बॉस के सामने कोई प्रेजेंटेशन देना उससे पहले एक stress होता है, तो ये एक हेल्दी stress है, ये शॉर्ट टर्म stress होता है और हमेशा ही आपको मोटिवेट करता है कुछ अच्छा करने के लिए। लेकिन अगर ये stress long-term हो जाए, बार बार हो, रिपीटेड हो और उसके कारण ऐसे हों जो आपको लंबे दिनों तक आपके साथ जुड़े रहें, तो फिर ये anxiety में कन्वर्ट हो जाता है। और यही एक थिन लाइन होती है stress और anxiety की। उसमें अब बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, क्योंकि कोई लिमिट नहीं है, कोई बाउंड्री नहीं है। ये कारण आपके घर में भी हो सकते हैं, आपकी दोस्ती में भी हो सकते हैं, आपके प्रेम संबंध में भी हो सकते हैं, आपके ऑफिस में भी हो सकते हैं। आप बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हैं, आपको लगता है कि नहीं जी मैं ही दुनिया का सबसे बड़ा आदमी बनूंगा, मेरे पास बहुत बड़ा बंगला होना चाहिए, मेरे पास गाड़ी होनी चाहिए, मेरे पास बहुत कुछ होना चाहिए, और आप उसके लिए लगातार मेहनत तो करें लेकिन आप उस तरफ बढ़ नहीं पा रहे हैं। तो दो तीन चीज़ें होती हैं। एक, आपको पीयर प्रेशर होने लगता है कि अरे मेरा साथी आगे निकल गया, अब यार मैं उतना नहीं कमा पा रहा हूँ क्योंकि हमने पैमाना सिर्फ कमाने और पैसे को ही मान लिया है। हम ये भूल गए कि जो हेल्थ हमें दी है नेचर ने, इससे बड़ी दौलत और कोई नहीं है। ऐसा भी देखा गया अस्पतालों में लोगों को लाखों लाखों खर्च करते हुए अपनी सिर्फ सेहत को या अपने बॉडी के किसी पार्ट को बचाने के लिए। तो अगर ये सब है, आप हेल्दी है, आपका तन मन स्वस्थ है, तो इससे बड़ी दौलत कोई नहीं है। खैर, ज्ञान की बात ये बाद में कभी करेंगे, लेकिन यस, आपके पास कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं, जॉब जाने का डर है, आगे फाइनेंशियल इनसिक्योरिटीज़ आपके मन में रहने लगती हैं, आपके पास जॉब नहीं है, वो सारे कारण भी बनते हैं। घर में माहौल अच्छा नहीं है, रोज़ सुबह शाम खटपट होती है, आपको नींद डिस्टर्ब होने लगती है, आपका स्टमक अपसेट रहने लगता है, आपको इरिटेबिलिटी हो जाती है, आपको गुस्सा जल्दी आने लगता है, आप रिएक्टिव हो जाते हैं। तो ये कुछ प्राइमरी लक्षण होते हैं जो stress या anxiety से रिलेटेड होते हैं। अभी मैं stress ही फोकस करूंगा क्योंकि शुरुआती दिनों में ये stress ही होती है, लेकिन अगर ये बढ़ते जाते हैं, लगातार होते हैं, रिपीटेड होते हैं, तो फिर ये anxiety में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसीलिए इन लक्षणों को हम दो तरह के लक्षणों में कह सकते हैं कि एक शॉर्ट टर्म लक्षण होते हैं, एक लॉन्ग टर्म लक्षण होते हैं। जो शॉर्ट टर्म लक्षण है वो सारे वो होते हैं जो मैंने अभी ऊपर से आप आपको बताए सारे, लेकिन जो लॉन्ग टर्म लक्षण है फिर वो आपके बिहेवियरल चेंजेस आने लगते हैं आपके अंदर। तो आप या तो अकेलापन महसूस करने लगते हैं, या तो बहुत ज़्यादा खाते हैं, या फिर आप खाना कम कर देते हैं, आपको लोनलीनेस फील होने लगती है, आप उतना इरिटेबल हो जाते हैं कि आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आने लगता है और आप भूल जाते हैं कि उस समय आपके इस गुस्से का असर आपके रिलेशन पे क्या पड़ने वाला है।
या आप फिर अवसाद या depression की तरफ जाने लगते हैं, आपको अकेले रहना पसंद होता है, आप किसी से बात करना पसंद नहीं करते हैं, आपकी नींद चली जाती है या फिर आप बहुत ज़्यादा सोते हैं, तो फिर ये लॉन्ग टर्म इफेक्ट आने लगते हैं stress या anxiety के। और जब ये anxiety के लक्षण बने रहते हैं, जब आप इन पर ध्यान नहीं देते, तो फिर ये depression की तरफ जाने लगते हैं। Stress को anxiety और anxiety को depression में जाने से कैसे रोका जा सकता है? तो बड़ी सिंपल सी बात है दोस्तों। फर्स्ट तो आप जो आपका रिलीजन है उसको आप पालन करें। जब आप रिलीजन को पालन करते हैं तो आपका गॉड में, अल्लाह में, भगवान में जो फेथ है बना रहता है, तो फिर आपको एक संतुष्टि मिलती है कि जो हो रहा है वो ठीक हो रहा है या जो हो रहा है वो उसकी मर्ज़ी से हो रहा है। दूसरा, आप अपने आप को इवेल्युएट करें। अगर वाकई आपके पास बहुत ज़्यादा काम है, आपने बहुत ज़्यादा इधर से भी लिया हुआ है, उधर से भी लिया हुआ है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो थोड़ा नो कहने की हिम्मत आप जुटाएं। आप चाहे अपने बॉस को नो कहना हो या घर में नो कहना हो, तो आप बैलेंस करें उन सारी चीज़ों को और उतना ही अपनी प्लेट में रखें जितना आप और आपका शरीर बर्दाश्त कर सकता है। क्योंकि सबसे पहले आपका शरीर ही आपको कहता है कि बस भाई अब बहुत हुआ, और यहीं से फिर आपको दिक्कतें शुरू होती हैं। रेगुलर एक्सरसाइज करें, अपने लिए समय निकालें, अपने आप को टाइम दें और आपको जो अच्छा लगता है आप वीडियो शूट कर सकते हैं, आप मूवीज़ देख सकते हैं, आप नॉवल पढ़ सकते हैं, आप खेल सकते हैं। तो जो चीज़ आपको अच्छी लगती है आप वो करें। तो कम से कम आधा एक घंटा अपने आप को दें, तो आपके अंदर जो ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा, एक खुशी के जो हार्मोन्स है वो रिलीज़ होंगे, तो stress और anxiety का लेवल कम हो जाएगा। खाना अच्छे से अच्छा खाएं। अगेन मैं वही बात करूंगा कि बाहर का ना खाएं, चटपटा ना खाएं, जंक फूड ना खाएं, हेल्दी भोजन करें। हेल्दी भोजन करेंगे तो हेल्दी न्यूरोट्रांसमीटर्स डेवलप होंगे, आपको हेल्दी हार्मोन्स शरीर में डेवलप होंगे, खून आपका साफ़ सुथरा होगा, तो आप स्वस्थ रहेंगे, तो आपका ब्रेन स्वस्थ रहेगा, तो आपको ये सारी चीज़ें भी कम रहेंगी। ऐसे लोगों से बात करें जिन पे आपको भरोसा हो, जिन पे आपको ट्रस्ट हो, उनको अपनी परेशानी बताएं, अपने पार्टनर को अपनी परेशानी में इन्वॉल्व करें, उसको समझाने की कोशिश करें। और उसी तरीके से अगर आपको लगता है कि नहीं यार ये काम बहुत ज़्यादा है, ऑफिस का काम बहुत ज़्यादा है, अपने बॉस के साथ अपनी परेशानी को शेयर करो कि बॉस देखो मेरी क्वालिटी और काम हैम्पर हो रहा है, इतना ज़्यादा काम है तो मुझे मदद करो। तो आप खुल के बात करें। थोड़ा सा आप जब वोकल होंगे, जब लोगों से बात करेंगे और अपनी परेशानी सामने रखेंगे उन लोगों से जो ट्रस्टवर्दी हैं, हर किसी से नहीं, तो फिर ये आपकी उलझन कम हो जाएगी। आपने देखा होगा कि जब आप अपना हार्ट किसी को शेयर करते हैं तो अपने आप ही चीज़ें थोड़ी सी सेटल होने लगती हैं। तो अपना हार्ट शेयर करें उन लोगों के साथ जो ट्रस्टवर्दी हैं। उसके अलावा अगर आप स्मोकिंग करते हैं, आप शराब अगर पीते हैं, तो उसको कम कर दें।
बंद करना मुश्किल है, लेकिन स्मोकिंग तो आप छोड़ ही दीजिए, बट हाँ शराब को आप कम कर दीजिए, क्योंकि ये भी अगर आपसे ज़्यादा दिनों तक, लंबे दिनों तक यूज़ करते हैं तो इसका कारण भी anxiety और स्ट्रेस डेवलप होने में एक कारक बन सकता है। और सबसे बड़ी बात, आप सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर पूरी करें। अगर आप नींद पूरी नहीं करेंगे तो जो स्ट्रेस वाले न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं वो ज़्यादा रिलीज़ होते हैं। आपने देखा होगा कि जिस दिन आपकी नींद पूरी नहीं होगी आप इरिटेबल होंगे, और इरिटेबल होंगे तो फिर इरिटेबिलिटी एक लक्षण है स्ट्रेस का और anxiety का। तो इसलिए अगर आप नींद आप पूरी करते हैं तो नींद पूरी करने से भी आप सुबह फ्रेश उठेंगे और आपका anxiety और स्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा। लेकिन अगर ये कंटिन्यू बना रहा, आपने इस पर ध्यान नहीं दिया, तो फिर ये चीज़ें depression की तरफ चली जाएंगी और फिर depression थोड़ा सा और मुश्किल हो जाता है ट्रीट करना भी और आपके लिए भी। तो समय रहते आप किसी काउंसलर से मिलें, साइकोलॉजिस्ट से मिलें, किसी mental health फिजिशियन से मिलें और उसको ये ना माने कि भाई ये बहुत बड़ी बीमारी है या मेरे ऊपर कोई ठप्पा लग जाएगा। अपनी बात और अपनी बीमारी जैसे नॉर्मल बीमारी होती है उसी तरीके से साइकोलॉजिस्ट से या mental health फिजिशियन से जाके शेयर करें और डेफिनेटली यकीनन आपको वो, वो ट्रीटमेंट देंगे। हो सकता है बिना दवाई के सिर्फ काउंसलिंग के रास्ते से ही आप ठीक हो जाएं, या हो सकता है कुछ आपको दवाइयों की ज़रूरत पड़े, तो आप अपने आप को फिर से नॉर्मल लाइफ में वापस ला सकते हैं। लोग दवाइयाँ खाने लगते हैं, नींद की दवाइयाँ खाने लगते हैं, वो और बिगाड़ देता है इस चीज़ को। तो कभी उस तरफ ना जाएं कि आपको अगर नींद नहीं आ रही है, आप परेशान हैं, आप anxiety में हैं, तो आपने कोई ऐसी दवाई खा ली जो आपको थोड़ी देर के लिए राहत देती है, लेकिन long-term आपको ये नुकसान करती है। तो इसलिए आप साइकोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलें, डॉक्टर से ज़रूर मिलें और I am very sure आपको ये बहुत ही सलीके से, अच्छी तरीके से वापस ला सकते हैं फिर से आपकी नॉर्मल लाइफ में। तो दोस्तों, क्योंकि हम सब वर्किंग क्लास हैं, हम सब के ऊपर कुछ ना कुछ प्रेशर है, जैसे हमने शुरू में ही कहा हर एक पे अलग-अलग तरीके के प्रेशर्स हैं, तो उन प्रेशर्स को मैनेज करके रखना है। ये बड़ी स्किल है अगर आप इस प्रेशर को या स्ट्रेस को मैनेज कर लेते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सो that ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिले, लोगों को पता लगे कि भी anxiety, stress, depression है क्या और इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो अगर वो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं सो that आपको सारे नोटिफिकेशंस आने लगें। धन्यवाद।